हेलो गाइस, मैं ऋषभ और टेक न्यू लेख में आपका स्वागत है। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज हमारे चैनल सब्सक्राइब कर दो और इस वीडियो को भी लाइक जरूर करना। तो मैं इस वीडियो में आपको ये बताऊंगा कि आप अपने WordPress website पर सोशल शेयर बटन्स कैसे ऐड कर सकते हो। तो आपको सोशल शेयर बटन इसलिए ऐड करना चाहिए क्योंकि आपके विजिटर्स आपके पोस्ट अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कर पाए, ठीक है। तो अभी हम अपने WordPress website के होम पेज पर है और आप यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे दो पोस्ट्स हैं, ठीक है। और पोस्ट पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ पे अभी कोई भी शेयर बटन नहीं है, ठीक है। तो हमें शेयर बटन ऐड करने के लिए सबसे पहले अपने डैशबोर्ड पर जाना होगा, डैशबोर्ड, और यहाँ पे प्लगइन्स के अंदर ऐड न्यू में जाना होगा आपको, ऐड न्यू। तो अभी हम ऐड प्लगइन्स के पेज पे आ चुके हैं और आपको यहाँ पे ऐड टू एनी सर्च करना है, ऐड टू एनी, ठीक है, और एंटर। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे टॉप में ये प्लगइन है add to any share buttons. तो अभी आपको ये इंस्टॉल करना है, इंस्टॉल now, और अभी आपको इसको एक्टिवेट करना है, तो एक्टिवेट करते हैं। तो आप देख सकते हो हमारे ये प्लगइन एक्टिवेट हो चुका है और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन दिख रहा है सेटिंग्स का, ठीक है, add to any share buttons के नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन है, या फिर आपको ये मेन्यू में साइड में सेटिंग्स के अंदर में भी ये ऐड टू एनी का सेटिंग्स का ऑप्शन दिख जाता है, ठीक है। तो अभी हम फिलहाल सेटिंग्स पे क्लिक करते हैं। तो अभी आप देख सकते हो हम add to any share buttons के पेज पे आ चुके हैं, ठीक है, सेटिंग्स के पेज पे। तो यहाँ पे जो सबसे ऊपर आपको ऑप्शन दिख रहा है आइकन स्टाइल का, वहां पर ये 32 पिक्सल्स है। 32 पिक्सल्स मतलब कि ये जो आपका बटन होगा, शेयर बटन जो भी, उसका साइज क्या होगा, 32 पिक्सल्स है, तो अभी हम रहने देते हैं, ठीक है। या यहाँ पे आप उसे बड़ा भी कर सकते हो, छोटा भी कर सकते हो, ठीक है। और नीचे में जो ऑप्शन है ओरिजिनल बैकग्राउंड, ठीक है, तो यहाँ पे आप ट्रांसपेरेंट बैकग्राउंड भी कर सकते हो, तो हम ओरिजिनल रहने देते हैं, ओरिजिनल फोरग्राउंड भी रहने देते हैं अभी, ठीक है। और यहाँ नीचे देखो शेयर बटन्स का ऑप्शन है, ठीक है। तो शेयर बटन्स यहाँ पे अभी फिलहाल चार है, फेसबुक, ट्विटर और ईमेल और लिंक्डइन, ठीक है। और यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा है ऐड और रिमूव सर्विसेज। तो अगर हम इस ऐड और रिमूव सर्विसेज के बटन पे क्लिक करते हैं तो आप देख सकते हो यहाँ बहुत सारे सोशल शेयर बटन हमारे सामने आ चुके हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे कोई भी सिलेक्ट कर सकते हो, बहुत सारे हैं, ठीक है, जो आप चाहते हो कि आपके पोस्ट पर शो करे, जहां पर लोग अपने शेयर कर पाए आपके पोस्ट। तो मैं फिलहाल यहाँ पे सिलेक्ट करता हूँ व्हाट्सएप का, ठीक है। और फिलहाल तो मैं व्हाट्सएप भी सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है। और मैं बताना चाहूंगा कि आप इसको भी आगे पीछे कर सकते हो, जैसे कि मैं अगर चाहता हूँ कि लिंक्डइन सबसे आगे रहे, ठीक है, और व्हाट्सएप सेकंड पे रहे, ठीक है, तो हम इसको आगे पीछे ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हैं, ठीक है। तो अभी हम नीचे चलते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हो आप यूनिवर्सल बटन है। तो ये बटन का मतलब है कि अगर आपका ये बटन आपके शेयर बटन के साथ रहा, ठीक है, अभी ये इनेबल्ड है, तो जब भी आपके विजिटर्स इस बटन पे क्लिक करेंगे तो ये जितना भी यहाँ पे शो कर रहा है ऑप्शंस, सोशल मीडिया का जितना भी यहाँ पे ऑप्शन शो कर रहा है, वो सभी ये बटन क्लिक करने से आपके जो फ्रंट एंड है, पोस्ट है, वहां पे वो आ जाएगा, ठीक है। तो ये सारे ऑप्शंस दिखेंगे आपको विजिटर्स को, ठीक है। अगर आपको इसको हाइड करना, अगर, अगर आप चाहते हो कि सिर्फ ये पांच ही ऑप्शंस दिखे उन्हें, लिंक्डइन, व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर और ईमेल का, अगर आप चाहते हो कि आप इस प्लस बटन को हाइड करो, वहां पे नहीं शो करे, ठीक है, तो आपको जस्ट यहाँ पे क्लिक करना है, जो ये, ठीक है, ऑप्शन है, और यहाँ पे नन करना है, ठीक है। तो नन करोगे तो अब ये ऑप्शन, ये जो प्लस बटन का ऑप्शन ये नहीं शो करेगा, तो आपके विजिटर्स ये, ये इन सभी ऑप्शंस में से सिलेक्ट नहीं कर पाएंगे, ठीक है।
तो अभी मैं नन कर देता हूँ और यहाँ पे देखो आप ऑप्शन है प्लेसमेंट का। तो आप कहाँ चाहते हो कि आपका ये जो भी बटन है सोशल शेयर बटन वो कहाँ पर प्लेस हो। तो अभी देख सकते हो display at the top of post. अगर आप चाहते हो कि आपके पोस्ट जो भी है उसके टॉप में हो, बॉटम में हो, ठीक है। अगर टॉप में चाहते हो तो आपको टॉप सेलेक्ट करना है, बॉटम में चाहते हो नीचे में तो बॉटम में सिलेक्ट करना है। अगर आप चाहते हो टॉप और बॉटम दोनों में रहे तो यहाँ टॉप एंड बॉटम का ऑप्शन है, आपको वो सिलेक्ट करना है। तो फिलहाल मैं टॉप एंड बॉटम का ऑप्शन सिलेक्ट करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत सारे देख सकते हो और ऑप्शन है, इसमें से आप कस्टमाइज कर सकते हो, ठीक है। उसके बाद हम यहाँ नीचे जाएंगे और सेव चेंजेस के बटन पर क्लिक करेंगे। तो सेव चेंजेस, तो आप देख सकते हो हमारा सेटिंग सेव हो चुका है। तो अभी हम अपने होम पेज पर चेक करते हैं कि वहां पे सोशल शेयर बटन शो करता है या नहीं, ठीक है। तो हम चलते हैं अपने होम पेज पर, विजिट साइट, ठीक है। अब देख सकते हो यहाँ पे जो दो पोस्ट है, हम पहला पोस्ट ओपन करते हैं। तो आप देख सकते हो यहाँ पहले पोस्ट में ये टॉप में सोशल शेयर बटन शो कर रहा है, ठीक है। और बॉटम में चेक करते हैं, देखो बॉटम में भी ये शो कर रहा है, ठीक है। तो इस तरीके से आप अपने WordPress website में सोशल शेयर बटन्स ऐड कर सकते हो।
तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कर दे। Thank you.